स्वागत है आपका लर्न कोडिंग विद भाई में। मैं हूं रोहित आज़ाद मलिक और भाई हम कर रहे थे react hook form. बेसिकली आपने प्रीवियस क्लास में देखा होगा कि हमने भाई नेस्टेड ऑब्जेक्ट किया था और उससे पहले डिफ़ॉल्ट वैल्यू किया था और डिफ़ॉल्ट वैल्यू में हमने भाई प्रॉप्स के थ्रू डेटा पास किया था, एपीआई के थ्रू हम लेके आए थे। और भाई आज हम बात करेंगे नेस्टेड ऑब्जेक्ट हमारा हो चुका है एरे के बारे में कि भी एक नेस्टेड ऑब्जेक्ट में अगर आपने डेटा सेव करना है तो हमें कैसे कैसे करते हैं वो हम कवर कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। और इस वीडियो में हम कवर करेंगे arrays कि सपोज करो मुझे ना एरे के अंदर डेटा सेंड करना है थ्रू द एपीआईज, वो हम कैसे करेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं, लेट्स कोड की तरफ चलते हैं भाई। तो सबसे पहले देखो हम ना एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मान लो मेरे पास ना दो फ़ोन नंबर हैं, ठीक है, सेकेंडरी और प्राइमरी। मुझे दो फ़ोन नंबर दोनों के दोनों एक अलग अलग फील्ड में नहीं चाहिए, मुझे वो एक एज ए एरे में सेंड करने हैं। तो मैं एक एरे में कैसे करूँगा? तो उसका पहला स्टेप क्या हो, क्या होना होगा, जो हमारी डिफ़ॉल्ट वैल्यू थी। सपोज कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू डालना चाहते हो या ब्लैंक रखना चाहते हो, मैं ना यहाँ पे मैं डिफ़ॉल्ट में डाल देता हूँ ब्लैंक, कि मेरा ब्लैंक हो। क्या ब्लैंक हो? एरे, यानी कि फ़ोन नंबर में मैं जो भी टाइप करूँगा वो एज ए एरे की फॉर्म में सबमिट होगा। ठीक है, अब यहाँ पर मैं दो ब्लैंक ले लेता हूँ, इंडेक्स जीरो इंडेक्स मेरा ब्लैंक है और वन इंडेक्स मेरा ब्लैंक है। ठीक है, फर्स्ट स्टेप मेरा कंप्लीट हो गया। अब now second step, second step क्या है कि जहां पे मैंने फॉर्म को रजिस्टर्ड किया है, रजिस्टर्ड इन द सेंस कि भाई मान लो देखो रजिस्टर्ड ही था ना ये वाला ट्रिपल डॉट के साथ रजिस्टर हमने किया था, ताकि रजिस्टर की जो भी डिस्ट्रक्चर किया था हमने यहाँ पे कि रजिस्टर के अंदर जो भी प्रॉपर्टीज या मेथड्स होंगे वो सारे के सारे हमारे फ़ोन की जो इनपुट फील्ड है उस पर इम्प्लीमेंट हो जाएंगे। जैसे उसका नेम हो गया, रैप हो गया, ऑन चेंज हो गया, ऑन ब्लर हो गया। तो हमने फ़ोन डाला था, तो देखो यहाँ पे ना फ़ोन है, लेकिन फ़ोन अब ये मेरी एज ए स्ट्रिंग नहीं है, ये एज ए एरे हो चुका है। तो मुझे यहाँ पे क्या डालना पड़ेगा, सेकंड स्टेप। आप बोलोगे ठीक है भाई एरे है, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एरे जीरो। तो ऐसे आपको नहीं डालना है यहाँ पे, ये आपका ऐसे नहीं लेगा, आपको यहाँ पे डॉट जीरो करना है, एज ए ऑब्जेक्ट की तरह असाइन करना है। जो मेरा जीरो इंडेक्स क्या होगा वो यहाँ पे आएगा। ठीक है, और उसके बाद सेम आपका वैसे ही जैसे आपने वैलिडेशन के रूल लगा रखे हैं वो आपका सारा काम करेगा। अब नेक्स्ट मुझे एक और चाहिए सेकेंडरी मोबाइल, तो मैं क्या करूँगा, इसी को ही कॉपी किया मैंने, पेस्ट किया, जो कि सेकेंडरी मोबाइल में, अब यहाँ पर मैं नाम चेंज कर देता हूँ, क्या सेकेंडरी मोबाइल नंबर, और भाई मैं मोबाइल नंबर कर देता हूँ सेकेंडरी, ठीक है, सेकेंडरी फ़ोन। अब सेम मैंने आईडी पे कर दिया। अब मुझे इसमें वैलिडेशन नहीं चाहिए तो वैलिडेशन को मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ।
अब नेक्स्ट यहाँ पे क्या जाएगा, यस राइट, यहाँ पे जाएगा वन, जो मेरा वन इंडेक्स है वो यहाँ पे जाए। और भी एरर जब मैं डाल ही नहीं रहा तो प्रिंट भी नहीं कराना मेरे को। बस आपने सेव किया। अब हम चलते हैं अपने ब्राउज़र पे। यहाँ पे मैंने पेज को रीलोड किया तो आप देखोगे कि मेरा मोबाइल नंबर आ गया है और सेकेंडरी मोबाइल नंबर आ गया है, सिटी एंड पिन कोड। अब अगर मैं इसको सेव करूँगा तो भाई मेरी एरर जो मैंने लगाया था एरर तो आ रही है, नेम मेरा प्री डिफाइन आ रहा है, ईमेल मेरी ब्लैंक आ रही है। तो ईमेल मैंने डाल दिया यहाँ पे लर्न कोडिंग विद भाई at the rate Gmail dot com, ठीक है, मेरी ईमेल आ गई। अब नेक्स्ट मेरा मोबाइल नंबर मांग रहे हैं, ओके मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ सिक्स सेवन डबल वन। अब नेक्स्ट सेकेंडरी मोबाइल नंबर, ठीक है भाई, निन्यानवे तिरपन सतासी सतासी सत्ताईस। सिटी, सिटी मैंने फिल कर दिया Delhi zero zero eight five, pin code मेरा है, या फिर ट्रिपल जीरो वन कर देते हैं। अब आप देखोगे जब मैं सबमिट करूंगा तो मुझे नेस्टेड ऑब्जेक्ट के साथ ना ये दोनों नंबर्स एज ए एरे में मिलेंगे। और आप यहाँ पर भी देख सकते हो जो कि ये विजुअल हुक्स है, मतलब डेव विजुअल विजुअलाइजेशन जो यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे मेरे को देखो फ़ोन जीरो दिखा रहा है, यहाँ पे फ़ोन वन दिखा रहा है, एज ए ऑब्जेक्ट को दिखा रहा है यहाँ पे एरे की वजह। अगर मैं सबमिट करता हूँ, सेव बटन पे क्लिक करता हूँ, तो देखो भाई मेरे पास, ओ सॉरी ये ना फॉर्म आ गया, सॉरी हाँ ये रहा फॉर्म सबमिट भाई। अगर मैं देखूँ, देखो फ़ोन जो मेरा एरे था तो एरे मेरा ऑलरेडी यहाँ पे दो आ चुका है। जीरो इंडेक्स में क्या है मेरा पहला नंबर, और वन इंडेक्स में मेरा सेकेंडरी नंबर आया यहाँ पे। नेम रोहित आजाद आ गया, ईमेल मेरा लर्न कोडिंग विद भाई at the rate Gmail dot com, address मेरा नेस्टेड ऑब्जेक्ट आ गया। तो ऐसे मैं यहाँ पे ना स्ट्रक्चर वाइज अपना डेटा को स्ट्रक्चर बना के एपीआई में सेंड कर सकता हूँ कि मेरा first mobile number, second mobile number ऐसे जाएगा। तो भी ऐसे हम एरे का इस्तेमाल करते हैं रिएक्ट हुक फॉर्म में। कैसे, देखो सिंपल चीज़ें हैं, कुछ नहीं है भाई। यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने ना डिफ़ॉल्ट वैल्यू में डाल दिया, ठीक है, क्या कि भी मेरा फ़ोन नंबर है जो कि एरे होगा, दो एरे ब्लैंक होगा, और उसके बाद जो फ़ोन था मेरा जहाँ पे मैं रजिस्टर्ड करवा रहा हूँ, ये देखो यहाँ पे भाई रजिस्टर्ड के अंदर, तो यहाँ पे मैंने फॉर्म को एज ए एरे की ऐसे नहीं डाल के ना, कभी आप ऐसे डाल दो ऐसे नहीं जाएगा, इसमें डॉट जीरो जाएगा, डॉट जीरो यानी कि जो पहली एरे का इंडेक्स होगा उसकी वैल्यू यहाँ पे जाएगी। सेम मैंने फ़ोन टू में कर दिया क्योंकि फ़ोन टू मेरा फ़ोन डॉट वन कर दिया, इसमें जो मेरा इंडेक्स वन होगा क्योंकि जीरो तो ऊपर चला गया, वन उसके बाद वन आएगा, तो यहाँ पे मेरा प्रिंट हो जाएगा। और चूंकि यहाँ पे मुझे रिक्वायरमेंट नहीं थी अपनी वैलिडेशन करने के लिए, तो मैंने वैलिडेशन कोड को हटा दिया, आप चाहे तो लगा सकते हो, सिंपल है। और ऐसे ही इसके बाद नीचे हमारा एड्रेस था वो ऑब्जेक्ट वाला, तो भी आप ये चीज़ें ट्राई करना, देखना, ठीक है। इसमें हमने एरे को कवर किया है।
अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है भाई। धन्यवाद आपका, आपने वीडियो देखी। आई होप कि आपको ये अंडरस्टैंड आया हुआ, समझ में आया हुआ कि हम एरे को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे नए टॉपिक के साथ, रिएक्ट हुक फॉर्म के साथ ही। ओके भाई, धन्यवाद आपका, आपने वीडियो देखी। आप एक इसको ट्राई करना अपने में कोई दिक्कत आए कमेंट, मुझे कमेंट करके बताना।